Hello friends, Seema boutique YouTube channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए फिर से एक नई वीडियो लेकर आई हूँ। तो इसमें देखिए हम बचे हुए fabric और कुछ मोतियों से अच्छा सा latkan banana बताएंगे। तो देखिए ये हमारे पास एक fabric का पीस है, इसके ऊपर इस टाइप के फूल हैं। तो कुछ फूल तो कटे हुए हैं और कुछ कंप्लीट है। तो देखिए सबसे पहले हम कंप्लीट फूल है उसे कट कर लेते हैं। ऐसे हमने दो फूल कट कर लिए हैं। अब हम देखिए डोरी लेंगे और इसको ऐसे यहाँ रखते हुए सुई धागे की हेल्प से यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। तो देखिए सुई धागे से हम इसे अच्छे से पक्का कर लेंगे। दोनों पार्ट के बीच में हम डोरी को रखेंगे और फिर डोरी को पक्का करने के बाद ऐसे हम दोनों पार्ट को एक दूसरे के साथ अटैच करते जाएंगे। तो ऐसे हमने लगभग आधे से अधिक फूल है उसको हमने ऐसे अटैच कर लेना है। ऐसे अटैच करने के बाद मैंने एक सफ़ेद पन्नी ली है, ट्रांसपेरेंट पन्नी है, जो हम इसके अंदर डालेंगे तो ये दिखेगी भी नहीं और वॉश करने के बाद ख़राब भी नहीं होगी। तो ऐसे हम इसके छोटे-छोटे पीस बना के और इसकी अंदर डाल देंगे। तो देखिए मैंने इतना सही से खुला रखा है और इसकी हेल्प से हम इसके अंदर ऐसे इस पन्नी को डाल देंगे। तो फ्रेंड्स हम इसमें रुई वगैरह डाल देते हैं तो उससे उसमें पानी भर जाता है, जब वॉश करते हैं तो अच्छा नहीं रहता, तो इसलिए आप ये पन्नी डाल लें तो ये बहुत अच्छा रहेगा। तो ऐसे पन्नी डालने के बाद हम इसको भी बंद कर देंगे सिलाई लगा के। और ये हमारा नेट का fabric था, उसके ऊपर फ्लावर थे, तो ये इसमें से दिखेगा भी नहीं, ये ट्रांसपेरेंट पन्नी है और इसमें डालने पर ये सही रहेगी। ऐसे हम इसे बंद करके गांठ लगा के और धागे को कट कर लेंगे। तो देखिए ऐसे मैंने इसे तो रेडी कर दिया है। अब हम इसके नीचे के latkan रेडी करेंगे। तो देखिए जो आधे कटे हुए फूल हैं उन्हें भी मैं कट कर लेती हूँ और इन्हें ऐसे फोल्ड करके इन पर भी हम सुई धागे से ऐसे सिलाई लगाएंगे। तो फ्रेंड देखिए यदि आप मार्केट से इस टाइप के latkan लेते हो तो काफ़ी कॉस्टली पड़ते हैं। आप इन्हें बचे हुए fabric से या आपके पास कोई भी fabric है उससे रेडी कर लें तो ये काफ़ी अच्छे रहते हैं। यदि आपको काफ़ी सारे latkan बनाने होते हैं तो आप मार्केट से fabric भी खरीद सकते हैं जिसमें ऐसे फ्लावर हो, तो वो भी आपको सस्ता पड़ेगा, क्योंकि इस टाइप के latkan आपको ढाई सौ से तीन सौ रुपये से कम नहीं मिलेंगे और fabric आपको सही रेट में मिल जाएगा और उसमें काफ़ी सारे फ्लावर होंगे तो उससे आप काफ़ी सारे latkan बना सकते हैं।
देखिए ऐसे फिर हम नीचे की साइड ये और लटकन बना के लगा देंगे। तो ऐसे मैं इस पर तीन लटकन नीचे लगाऊंगी। आपको जितना मर्जी हो, जितना ज़्यादा हैवी चाहिए आप उतना लगा सकते हैं। मैं तो मार्केट से कभी लटकन नहीं खरीदती, सभी लटकन अपने आप ही बना लेती हूँ, क्योंकि मार्केट से ये काफ़ी कॉस्टली पड़ते हैं। ऐसा सीधा करके फिर इसमें हम मोती डाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, आपको हमारा ये आइडिया कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा लें, ताकि हम नई वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। हम इस चैनल पर ऐसे ही नई नई वीडियो लाते रहते हैं जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगी। यदि आपको किसी विशेष टाइप की वीडियो देखनी है तो आप हमें कमेंट करके बता दें, हम उस पर भी वीडियो लाने की पूरी कोशिश करेंगे। तो देखिए ऐसे मैंने इसके नीचे तीन लटकन लगाए हैं। तो देखिए फ्रेंड, काफ़ी सुंदर सा लटकन बन के रेडी हो गया है। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। और आपने वीडियो को एंड तक देखा इसके लिए थैंक यू सो मच। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।